Hello friends, welcome back to my channel. आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही हाईली रिक्वेस्टेड टॉपिक होने वाला है। आज हम बात करने वाले हैं कि बच्चों को Breastfeed स्टॉप कब करवाना चाहिए, किस एज में स्टॉप करवाना चाहिए और कैसे स्टॉप करवाना चाहिए। बच्चों को Breastfeed स्टॉप कराना बहुत ही मुश्किल काम होता है। आप कुछ बातों का ध्यान रखेंगे तो आप दो से तीन दिन में बच्चों को Breastfeed स्टॉप करवा सकते हैं। इस वीडियो में आपको अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करूँगी कि कैसे मैंने अपने बेटे को Breastfeed स्टॉप करवाया था और किस एज में करवाया था। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल। एट मंथ का है तो आपको अभी से ही कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे कि आपको फ्यूचर में प्रॉब्लम नहीं होगी। ये मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रही हूँ। चलिए अब बात कर लेते हैं कि बच्चों को किस एज में स्टॉप करवाना चाहिए। ऐसा कुछ कहीं पे डिफाइन नहीं है कि हमें किस एज में बच्चों को स्टॉप करवाना चाहिए Breastfeed. कई बच्चे तो ढाई से तीन साल तक भी Breastfeed लेते हैं और कई बच्चे जो होते हैं वो एक साल में ही स्टॉप कर देते हैं। कई बच्चे खुद से ही स्टॉप कर देते हैं, खुद से ही छोड़ देते हैं और कई बच्चों को एक साल में स्टॉप करवा लिया जाता है। मेरे अकॉर्डिंग बात करी जाए तो बच्चे को डेढ़ से दो साल के बीच में ऐसा टाइम होता है कि आपको बच्चे को स्टॉप करवा लेनी चाहिए। तब बच्चा जो डेढ़ से दो साल का बच्चा होता है वो इतना ज़्यादा समझदार नहीं होता कि वो स्टॉप नहीं करेगा। बट जैसे बच्चा थोड़ा ढाई से तीन साल की एज में पहुँच जाता है तो बच्चा थोड़ा समझदार होने लगता है। तो आपको बच्चों को डेढ़ से दो साल की एज में स्टॉप करवा लेनी चाहिए। मैंने भी अपने बेटे को डेढ़ से दो साल के बीच में ही स्टॉप करवा ली थी। तो दो साल से ज़्यादा के बच्चे इतने समझदार हो जाते हैं, इतने स्मार्ट हो जाते हैं कि वो Breastfeed स्टॉप करने ही नहीं देते हैं, उनको चाहिए ही होती है। तो आपको दो साल से पहले ही स्टॉप करवा देनी चाहिए, क्योंकि जो बच्चा दो साल से ज़्यादा का Breastfeed लेता है फिर वो प्रॉपर डाइट नहीं लेता है, उसको फीड ही चाहिए होती है। जो उसको दूसरा न्यूट्रिशन मिलना होता है ग्रोथ के लिए वो उसे नहीं मिल पाता है। तो आप कोशिश करिए कि बच्चों को टू ईयर से पहले ही कोशिश करके स्टॉप करवा दें। कुछ पेरेंट्स जो होते हैं वो एक साल के अंदर ही बच्चों की Breastfeed स्टॉप करवा देते हैं। मैं बोलूँगी ये भी सही नहीं है कि आप एक साल के अंदर ही बच्चों की स्टॉप करा दें। जो एक साल के बाद जो हमारा बच्चे को डेढ़ से दो साल का जो पीरियड होता है वो इनिशियल पीरियड होता है, जिसमें बच्चे को चलना सीखना, उसको तीत आते हैं, तो ये जो टाइम होता है वो डेढ़ से दो साल तक कंप्लीट हो जाता है। तो आपको बच्चे को ज़्यादा जल्दी भी स्टॉप नहीं करवानी चाहिए, आपको twenty two twenty five month से बच्चों को स्टार्ट कर देना चाहिए Breastfeed स्टॉप करवाना। तब जाके बच्चा टू इयर्स तक धीरे धीरे से, क्योंकि टाइम लगेगा, एकदम से तो बच्चा स्टॉप नहीं करेगा कि आप आज सोचे और आज ही स्टॉप हो जाएगा, ऐसा तो नहीं होता है। बट बच्चा धीरे धीरे मतलब वही थ्री टू फाइव डेज तो लगते ही हैं मैक्सिमम, स्टॉप कर देगा।
अब देख लेते हैं कि हमें बच्चों अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना होगा, अपने आप को पक्का करना होगा Breastfeed छुड़वाने के लिए, क्योंकि ऐसा होता है जैसे मेरे साथ भी हुआ था। होता क्या है, बच्चा बहुत चिड़चिड़ा हो जाता है और हम हमें क्या लगता है चलो पिला देना चाहिए। वही बात है, माँ की जो ममता है वो जाग जाती है और आपको बट ऐसा नहीं करना है, आपको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बनना है, दो तीन दिन के लिए ही स्ट्रॉन्ग बनना है, धीरे धीरे फिर बच्चा छोड़ देगा। तो आपको थोड़ा स्ट्रॉन्ग बनना है जिससे कि बच्चा छोड़ेगा। अब देख लेते हैं हमें आप क्या टिप्स फॉलो करने हैं जिससे बच्चा इजीली टिप्स देखने से पहले मैं आपको कुछ चीजें बताऊँगी जो आपको स्टार्टिंग से ही फॉलो करनी है। जैसा कि हम सबको पता है कि जो सिक्स मंथ तक का जो बच्चा होता है वो Breastfeed पे डिपेंड होता है, उसको टोटल Breastfeed ही दी जाती है। तो हम जब सिक्स मंथ के बाद बच्चों को जब हम सॉलिड देना स्टार्ट कर देते हैं तो हम सिक्स मंथ में वन डाइट उसकी सॉलिड देते हैं, सेवन मंथ में टू देते हैं, एट मंथ में थ्री देते हैं। तो ऐसा करते करते बच्चे को ट्वेल्व मंथ में जब बच्चा वन ईयर का हो जाता है तो उसको थ्री सॉलिड डाइट और टू स्नैक्स दे दिए जाते हैं। तो आपको करना क्या है, बच्चे को जो आप मतलब डे में हम सिक्स टाइम सिक्स टाइम तो हम फ़ीड देंगे ही बच्चे को, जो हम सिक्स मंथ तक सिक्स टाइम फ़ीड देते थे, तो आपको सेवन मंथ से बच्चे की वन फ़ीड को या टू फ़ीड को आपको बॉटल से रिप्लेस करनी है। आपको करना क्या है, या तो आपको बॉटल से बच्चे को रिप्लेस करनी है, फ़ीड ना देके आपको बच्चे को बॉटल से फ़ीड कराना है, या आपको सीपर से, ग्लास से, जिससे भी आपको कंफर्ट लगी आपको उससे बच्चे को फ़ीड कराना है। ऐसे धीरे धीरे आपको सिक्स मील्स जो आप दे रहे थे आपको उसको टू में चेंज करनी है। आपको टू मील्स जो है वो फ़ीड से देनी है, मतलब Breastfeed नहीं देनी है आपको, बच्चे को बॉटल से, ग्लास से या सीपर से देना है। फोर्थ फोर जो है आपको, फोर्थ आप सॉलिड डाइट ही दोगे बच्चे को, टू आपको जो आप फ़ीड मतलब मिल्क वाली आपको फ़ीड देनी थी वो आपको बॉटल से, ग्लास से, किसी से भी आपको देनी है। तो आपको Breastfeed ना करा के आपको थोड़ा सा इन चीजों में चेंज लाना है। ऐसे करते करते बच्चा डे की जो है, डे में जो Breastfeed लेता था वो धीरे धीरे से कम हो ही जाएगा। फ़ीड है उसको आप प्रॉपर रख सकते हैं, प्रॉपर कर सकते हैं। और आपको एक बात का और ध्यान रखना है, अगर आप सोचे कि हम आज ही बच्चे को Breastfeed कराना स्टॉप कर देंगे तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, एकदम से तो बच्चा नहीं करेगा। ऐसे होता क्या है, बच्चा चिड़चिड़ा हो जाता है, वीक हो जाता है, कई बच्चे तो मतलब काफी उनकी मतलब तबीयत वगैरह भी खराब हो जाती है। तो आपको एकदम से तो स्टॉप नहीं करवानी है। अगर आप सिक्स मंथ के बाद से ही थोड़ा मतलब डे फ़ीड पे ध्यान देने लगेंगे कि डे में थोड़ा कम कम करवाने लगेंगे तो हो सकता है बच्चा धीरे धीरे छोड़ दे। अब देख लेते हैं कि वो क्या टिप्स हैं जो आपको फॉलो करने हैं। जो मैं डेढ़ से दो साल का जो बच्चा होता है वो इतना फैमिलियर हो जाता है कि वो अच्छे से सॉलिड डाइट लेना स्टार्ट कर देता है। तो आपको बच्चे को करना क्या है, आपको बच्चे को एट से नाइन ओ क्लॉक के बीच में डिनर अच्छे से करवा देना है। जो आठ से नौ बजे का जो टाइम होता है वो एकदम सही टाइम होता है बच्चों के डिनर के लिए। तो आपको बच्चे को उस टाइम पर हैवी डिनर कराना है, जिससे कि बच्चा अच्छे से सो जाएगा और वो बार बार उठेगा नहीं। कई बार होता क्या है, बच्चे जो होते हैं भूख के मारे बार बार उठते हैं, वो अच्छे से सॉलिड डाइट नहीं लेते हैं तो वो रात में तीन से चार बार, तो कई बच्चे तो तीन से चार बार फ़ीड के लिए जागते ही हैं। तो आपको बच्चे को आठ से नौ बजे के बीच में अच्छे से सॉलिड डाइट, अच्छे से एक डिनर करा देना है, जिससे कि बच्चा रात में भी कम उठेगा और उसको बिना फ़ीड के हो सकता है बच्चा फिर बिना फ़ीड लिए ही सो जाए। तो आपको कोशिश ये करना है कि बच्चा सोते टाइम फ़ीड ना ले, क्योंकि कई बच्चों को तो होता यही है कि वो बिना फ़ीड के सो ही नहीं पाते। तो आपको कोशिश यही करनी है कि बच्चा बिना फ़ीड लिए सो जाए। टिप्स है वो है, अगर बच्चा रात को तीन फ़ीड ले रहा है, ब्रेस्ट फ़ीड तीन ब्रेस्ट फ़ीड ले रहा है, तो आपको एक फ़ीड बच्चे की बॉटल से रिप्लेस करनी है, बॉटल से या ग्लास से रिप्लेस करनी है। मैं क्या करती थी, जब मेरा बेटा डेढ़ साल का था तो मैं उसको छोटा सा एक कप ला रखा था, तो मैं उसको उस कप से जो फ़ीड दे देती थी, उस कप से मैं उसको मिल्क दे देती थी तो वो पी के सो जाता था। तो आपको ऐसा ही करना है, अगर बच्चा तीन फ़ीड ले रहा है नाइट में सोते हो या दो फ़ीड ले रहा है, तो आपको उसको जो एक फ़ीड है वो आपको बॉटल से ही या ग्लास से, सिपर से, जिससे भी कंफर्ट लगे बच्चे को और आपको आपको उससे उसको देना है। जो डेढ़ साल से दो साल का बच्चा होता है वो ईजिली पी लेता है, ग्लास से भी पी लेता है, सिपर से भी पी लेता है। तो आपको ऐसा ही कुछ करना है। जो बच्चे सोते टाइम फ़ीड लेते हैं उनको साथ ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, उन पेरेंट्स को ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, क्योंकि जो सोते टाइम फ़ीड करवाना थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि बच्चों को नींद ही नहीं आती है। कई बच्चों को तो होता है कि नींद ही नहीं आती है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको सोते टाइम की जो फ़ीड है वो रिप्लेस करनी है बॉटल से या ग्लास से। मेरा थर्ड टिप्स है वो है, अगर आप बच्चे की रात में सोते हुए मालिश कर देंगे, जो डेढ़ से दो साल का बच्चा होता है वो बहुत एक्टिव हो जाता है। अगर आप बच्चे की सोते टाइम नाइट में लेग की मालिश कर देंगे तो भी बच्चा इजीली सो जाएगा। और लेग की मालिश के साथ साथ जो मैं करती थी उसकी हेड की भी मालिश करती थी, जिससे होता क्या था उसको मतलब थोड़ा थकान हो जाती थी तो वो इजीली सो जाता था और फ़ीड नहीं लेता था। तो आपको भी यही करना है, लेग की मालिश कर देनी है, हेड में मसाज कर देनी है अच्छे से, तो बच्चा इजीली सो जाएगा और फ़ीड भी नहीं लेगा। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, ये भी मैंने किया है अपने बेटे के साथ, वो फिर सोते टाइम फ़ीड नहीं लेता था और वो मालिश करा के सो जाता। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। जो मेरा फोर्थ टिप, जो मेरा मेरा फोर्थ टिप्स है वो है, आप बच्चे को सोते टाइम किसी भी family member, mother, mother in law, husband, किसी को भी आप दे दें, जिससे कि वो आपकी गोदी में रहेगा तो वो बार बार फ़ीड ज़रूर लेगा। ऐसा होता है, और मैंने मेरे साथ भी होता ही था, ऐसा तो आपको करना क्या है, आपको सोते टाइम बच्चे को किसी और मेंबर को दे देना है जिससे कि बच्चा उनकी गोदी में सो जाएगा घूम के और वो सोते टाइम फ़ीड नहीं लेगा। ऐसे आपको कुछ टिप्स का ध्यान रखना है जिससे कि बच्चा इजीली ब्रेस्ट फ़ीड करना छोड़ देगा, क्योंकि एकदम से तो नहीं छुड़ाया जाएगा कि आप सोचे कि आज ही छुड़वा ले, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं पॉसिबल है छुड़वाना बच्चों को। आप बस थोड़े थोड़े इन टिप्स का ध्यान रखें, जब भी आपको बच्चों को छुड़वाना हो तो बच्चा इजिली छोड़ देगा। लास्ट और सबसे इम्पोर्टेंट टिप्स जो मैंने अपने बेटे के साथ अपनाई थी, मैंने क्या किया था मैं आपको बताती हूँ। जो नीम का जो पेड़ होता है उसकी जो लीव होती है, नीम के पेड़ की जो लीव होती है, आपको उसको खाली लीव को, आपको लीव को भिगो के उसका पेस्ट बना लेना है। उसका जो पेस्ट है आपको अपने निप्पल पे लगा लेना है। जब भी आपको लग रहा है कि बच्चा आपको फ़ीड लेगा तो आपको उससे पहले अपने निप्पल पे उसको यूज़ कर लेना है, उस पर उस पर लगा लेना है। उससे बच्चे को आपको बताना है कि मम्मी को ताता हो गया है। ऐसे ही मैंने बच्चे को धीरे धीरे से, मतलब जब वो डेढ़ साल का था, मैंने उसको डेढ़ साल के बाद, डेढ़ से दो साल के बीच में मैंने उसको ऐसे छुड़वा लिया था। और वो मतलब पूरे दिन यही बोलता रहता था कि मम्मी को ताता हो गया है, मम्मी को ताता हो गया है। आपको ऐसे दो या तीन दिन तक ही बस लगाना है, डेफिनेटली बच्चा छोड़ देगा। ये तो मतलब मैंने खुद ही ऐसे बच्चे को छुड़वाया, मेरा बेटा भी नहीं छोड़ रहा था तो मैंने अपने बेटे को भी ऐसे ही छुड़वाया था। तो आप एक बार ये जरूर ट्राई करें, अगर आप छुड़वाना चाहते हैं अपने बच्चे को तो डेफिनेटली बच्चा जरूर छोड़ देगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। इस वीडियो में मैंने आपको कुछ टिप्स बताए हैं, फाइव मैंने आपको टिप्स बताए हैं कि कैसे आप बच्चे को ईजी ब्रेस्ट फीड करवाना छुड़वा सकते हैं। तो आपके लिए ये वीडियो, होप सो आपके लिए ये वीडियो यूजफुल रहा होगा। तो आप एक लाइक जरूर करें और मेरी वीडियो को ज़्यादा शेयर करें। Thank you, thanks for watching.